Hello students, welcome to the pnt coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले हैं least count error. ओके, तो चलिए समझते हैं क्या होता है ये least count error. तो ये जो least count error है एक्चुअली टाइप है इंस्ट्रूमेंटल एरर का, जो कि हमने आपको ऑलरेडी पिछले वीडियो में पढ़ा चुके हैं, राइट। तो इंस्ट्रूमेंटल एरर क्या होता है कि किसी भी एक इंस्ट्रूमेंट को या डिवाइस को जब डिजाइन किया जाता है, बनाया जाता है, तो उसकी डिजाइनिंग या बनाने के टाइम पे जो फॉल्ट मिलते हैं, जो मिस्टेक्स हो जाती है, जो गलतियां हो जाती है, उस इंस्ट्रूमेंट में वो गलतियां होने की वजह से उसको बोलते हैं हम इंस्ट्रूमेंटल एरर। ओके, तो उस इंस्ट्रूमेंटल एरर के तीन टाइप देखे थे। जीरो एरर होता है, least count error होता है एंड कांस्टेंट एरर होता है। तो आज की इस वीडियो में कवर करेंगे least count error क्या होता है। तो basically students, least count error को समझने के पहले आपको समझना होगा कि लीस्ट काउंट क्या होता है। लीस्ट यानी कि कम से कम, काउंट यानी कि जो आप काउंट कर रहे हैं, मेजर कर रहे हैं, यही क्या होगा लीस्ट काउंट, राइट। यानी कि कोई भी एक इंस्ट्रूमेंट जिससे आप मेजर करना चाहते हैं तो उस इंस्ट्रूमेंट की भी एक लिमिट होती है। उसकी लिमिट मतलब कि वो कम से कम कितना वैल्यू जो है वो मेजर कर सकता है। यानी कि मान लीजिए जो आप स्कूल लाइफ पे या कॉलेज लाइफ पे जब एक स्केल का यूज करते हैं लाइन खींचने के लिए, तो उस स्केल के थ्रू आप कितना सेंटीमीटर कम से कम खींच सकते हैं, तो वो होगा 0.1 सेंटीमीटर। उससे कम खींच सकते हैं क्या लाइन? नहीं खींच सकते, राइट। तो यहाँ पे वही बोला गया है कि एक ऐसा डिवाइस या एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट जो कि कम से कम वैल्यू मेजर कर सकता है, उसको हम बोलते हैं least count of the measuring instrument. यानी कि उस इंस्ट्रूमेंट का वो लीस्ट काउंट होगा कि वो कम से कम कितना मेजर कर सकता है। वही एग्जांपल यहाँ दिया हुआ है कि जैसे आपके पास स्केल है, मीटर स्केल है जो आप स्कूल लाइफ में यूज किए हैं, वो कम से कम 0.1 सेंटीमीटर जो है मेजर कर सकता है। ओके, तो ये एक्चुअली उस स्केल की लिमिट हुई, एक्चुअली उस लिमिट को ही बोलते हैं हम लीस्ट काउंट। ओके, तो वही बोला गया है आगे एग्जांपल में समझाया गया है कि यहाँ पे जो है इस मीटर स्केल की हेल्प से आप जो डिस्टेंस या लेंथ जो मेजर कर सकते हैं कम से कम वो 0.1 सेंटीमीटर ही एक्यूरेटली बिल्कुल सही सही मेजर कर सकते हैं। लेकिन अगर मैं आपको एक ऑब्जेक्ट की लेंथ निकालने बोलूं एंड उस ऑब्जेक्ट की लेंथ एक्चुअली 1.5 सेंटीमीटर और 1.6 सेंटीमीटर के बीच में है, तो आप इस मीटर स्केल के हेल्प से मेजर नहीं कर पाएंगे क्योंकि ये 0.1 से कम और मेजर नहीं कर सकता है, राइट। तो इस तरीके से हम इस मीटर स्केल का यूज करते हुए उसको एक्यूरेटली बिल्कुल सही मेजर नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक चीज समझ में आती है, न केवल मीटर स्केल में बल्कि हर इंस्ट्रूमेंट के पास एक लिमिट होती है। उस लिमिट को बोला गया है लिमिट ऑफ रिजोल्यूशन, कि वो कम से कम जितना मेजर कर सकता है वो उसको हम बोलते हैं लिमिट ऑफ रिजोल्यूशन। ओके, तो हर एक डिवाइस में जो है आपको कुछ ना कुछ ये वाली least count error देखने को मिलेगी। ओके, तो इसी को बोला गया बेसिकली least count error. क्यों? क्योंकि वो डिवाइस या इंस्ट्रूमेंट जो है वो अपने मिनिमम लिमिट से लीस्ट मेजरमेंट वैल्यू से और छोटी वैल्यू को मेजर नहीं कर सकता है। तो इस तरीके से हर एक इंस्ट्रूमेंट जो है वो कंटेन करता है least count error. ओके, तो इसकी अगर डेफिनेशन बताएं तो क्या होगी स्टूडेंट्स की एक ऐसी एरर जो कि हमको मेजरमेंट के टाइम पे देखने को मिलती है, वो इसलिए देखने को मिलती है क्योंकि इस इंस्ट्रूमेंट की जो लिमिट ऑफ रिजोल्यूशन है वो एक लिमिट है आखिर, राइट। तो यानी कि इंस्ट्रूमेंट की लिमिट ऑफ रिजोल्यूशन की वजह से हमको जो मेजरमेंट में जो एरर मिलती है, जो गलतियां मिलती है, उसको हम बोलते हैं least count error. Okay students, इतना समझा क्या? तो चलिए आगे देखते हैं। तो बेसिकली स्टूडेंट्स अब हम बात करते हैं कि मान लीजिए हम अब मेजर तो कर ही रहे हैं, अब हमारे पास वो इंस्ट्रूमेंट है जिसके पास least count error method है एंड फिर भी हमको मेजर करना है, हम चाहते हैं कि वो सही वैल्यू दे, तो कैसे निकाली जाती है least count error. ओके, तो इसमें क्या होता है स्टूडेंट्स, जो भी लीस्ट काउंट है उस इंस्ट्रूमेंट का, तो जो लीस्ट काउंट है उसका हम हाफ कर देते हैं एंड उसकी प्लस एंड माइनस यानी कि पॉजिटिव और निगेटिव में वैल्यू जो हमको मिलती है वही होती है least count error. जैसे कि जो आपके पास मीटर स्केल था उसका लीस्ट काउंट कितना था, वो था 0.1, उसका हाफ कर देंगे यानी कि डिवाइड बाय 2 कर देंगे एंड प्लस माइनस सामने लगा देंगे, तो सॉल्व करेंगे इसको तो आ जाएगा प्लस माइनस 0.05 सेंटीमीटर। तो ये हो गया least count error of the metre scale. Okay students, इसी टाइप से यहाँ पे वर्नियर कैलिपर्स का दिया हुआ है। जैसे कि हमको पता है कि वर्नियर कैलिपर्स के थ्रू हम जो मिनिमम जो लीस्ट काउंट कर सकते हैं वो है 0.01, it's centimetre not the kilometre. Okay, तो एक वर्नियर कैलिपर्स का यूज करके हम जो मिनिमम लेंथ मेजर कर सकते हैं वो है 0.01 सेंटीमीटर। तो हम क्या करेंगे, अगर हमको least count error निकालना है तो प्लस माइनस 0.01 डिवाइड बाय 2 कर देंगे तो आंसर आएगा प्लस माइनस 0.005 सेंटीमीटर। ये हो जाएगा उस वर्नियर कैलिपर्स का least count error. Okay students, I hope आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक जरूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।